देश के उत्तरी और पश्चिमी हिस्सों में बेमौसम बरसात के चलते हुए नुकसान की भरपाई के लिए केंद्र ने सभी जरूरी राहत उपाय करने का भरोसा दिया है। राज्यसभा में अहम दलों के नेताओं ने बारिश और ओलावृष्टि के चलते फसलों के नुकसान का मामला उठाया। वित्त मंत्री ने इस मामले में सदन की एक राय से सहमति जताते हुए कहा कि केंद्र सरकार सीधे तौर पर किसानों को राहत पहुंचाने के लिए सभी संभव मदद करेगी। उन्होंने बताया कि नुकसान को लेकर फिलहाल सभी राज्यों का आकलन केंद्र को नहीं मिला है। केंद्र ने अलग अलग राज्यों में नुकसान का जायजा लेने के लिए अलग अलग टीमें गठित की हैं तो कृषि मंत्री भी प्रभावित राज्यों के दौरे पर जा रहे हैं।
कृषि विभाग ने हर राज्य के लिए अलग अलग टीम गठित कर दी है और आज से कृषि विभाग के जो तीनों मंत्री हैं वो स्वयं भी इन राज्यों के दौरे के ऊपर जा रहे हैं। इसमें बिना टेक्निकलिटीज में गए हुए एक हमदर्दी की भावना के साथ कि कितनी जल्दी से प्रभावित क्षेत्रों के किसानों की सहायता हो पाए और उनको रिलीफ पहुंच पाए, इस नजरिए से उन राज्य सरकारों के साथ तालमेल बिठाकर केंद्रीय सरकार और कृषि विभाग इसमें तुरंत कदम उठा रहा है।
इससे पहले सुबह राज्यसभा की कार्यवाही शुरू होने पर जनता दल यूनाइटेड के केसी त्यागी ने बेमौसम बारिश के चलते किसानों को हुए भारी नुकसान का मुद्दा उठाया। पार्टी लाइन से ऊपर उठकर तमाम दलों के नेताओं ने किसानों को हुए नुकसान पर चिंता जताई।
आलू सड़ गया, प्याज सड़ गया।
Yeah.
सर एक हाई पावर कमेटी बने, असेसमेंट करे, सारी कर्जा वसूली बंद हो।
Yeah. Okay.
ये न सिर्फ किसानों के लिए चिंता है, ये पूरे राष्ट्र के लिए चिंता है, पूरे देश के लिए चिंता है, चाहे सरकार में लोग हों या विपक्ष में लोग हों।
ये किसानों की आपदा का विषय देश की आपदा का विषय है और मुझे लगता है कि इस समय हम सब लोगों को केवल किसानों को आर्थिक और सामाजिक सुरक्षा के साथ साथ उनके बीच में जाकर के एक भावनात्मक संवाद स्थापित करने की भी आवश्यकता है।
अमूमन किसी भी मसले पर सत्ता और विपक्ष के बीच सदन के अंदर टकराव देखने को मिलता है, लेकिन बेमौसम बरसात की वजह से किसानों के फसलों के बर्बादी के मामले पर सत्ता और विपक्ष समेत पूरे सदन ने चिंता जाहिर की, एकजुटता दिखलाई और सरकार से गुहार लगाई कि किसानों के हक हुकूक के लिए उनके मुआवजे और उनके फसल की बर्बादी की क्षतिपूर्ति के लिए ठोस कदम उठाना चाहिए।
गौरतलब है कि पिछले दो हफ्तों में हुई बेमौसम बरसात और कुछ राज्यों में ओले गिरने से फसलों को भारी नुकसान हुआ है। उत्तर और पश्चिम भारत में हुई इस बेमौसम बरसात के चलते उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, महाराष्ट्र और गुजरात सहित कई राज्यों में किसानों पर मार पड़ी है। इसके साथ ही रबी की प्रमुख फसलों गेहूं, सरसों और कपास जैसी नकदी फसलों को भी भारी नुकसान हुआ है। लिहाजा नुकसान की भरपाई और कृषि क्षेत्र की चुनौतियों से निपटने के लिए लगातार किसानों की मदद के लिए गंभीर कदम उठाने की सरकार से मांग हो रही है। सुधाकर दास और राजेश राज के साथ शैलेंद्र मिश्र, DD News, दिल्ली।